आम आदमी पार्टी दिली नगर निगम चनाओं में एक एतिहासिक जीत की और बढ़ रही है भारत की राजनीती के अंदर हमने ही रेकॉर्ड बनाया था 70 में से 67 सीट का और मैं समझता हूँ कि दिल्ली नगर निगम के इस चनाव में आम आदमी पार्टी अपने ही रेकॉर्ड को तोडने जा रही है और उससे भी ज़्यादा बड़ा रेकॉर्ड आम आदमी पार्टी बनाने जा रही है ऐसे मौक्य पे मैं आज एक घोशना करना चाहता हूँ कि आम आदमी एक गारेंटी देना चाहता हूँ एक तरह से दिल्ली के लोगों को कि आम आदमी पार्टी MCD में सरकार बनाने के बाद एक स्कीम लाँच करेगी जिसका नाम होगा जनता चलाएगी MCD अक्सर हमने देखा है कि छोटे-छोटे कामों के लिए जनता को निताओं की चक्कर काटने पड़ते हैं अब जनता निरने लेगी और सरकार काम करेगी एक तरह से जितनी R.W.S. हैं R.W.S. वो बॉड़ी होती है जो जनता के सबसे करीब होती है R.W.S. को मिनी पारशद का स्टेटस दिया जाएगा अपने इलाके की जैसे पारशद एक वार्ड का बॉस होता है वार्ड का नेता होता है अपनी R.W.S. के इलाके का जो R.W.S. का इलाका है उसका नेता R.W.S. को माना जाएगा R.W.O. को मिनी पारशद का स्टेटिस दिया जाएगा किसी भी वहाँ पे रहने वाले जनता को किसी को भी काम कराना है उसको फिर किसी नेता के चकर निकातने वो अपनी R.W.O. के दफ्तर जाए बताए मेरी ये नाली खराब है मिरा ये गली खराब है मेरा ये खराब है पानी बिजली जो भी समस्याए है और उस वो R.W.O. के पास ताकत होगी वो सारे काम करवाने की जो की जनता आके सीधे उनको बोलेगी तो लोगों को अपने छोटे-छोटे कामों के लिए नेताओं के चक्कर काटने के जरूट नहीं पड़ेगी AWS को अपना दफतर चलाने के लिए और लोगों के सारे छोटे-छोटे काम कराने के लिए फंड्स उपलब्ध कराए जाएंगे तो एक तरह से रियल माइने में RWS का सशक्ति करन किया जाएगा MCD के अंदर सरकार बनने के बाद इसका पूरे इसका मकसद है कि जनता को दिल्ली का मालिक बनाना जनता को असली नेता बनाना दिल्ली के हर नागरी को दिल्ली का मुख्यमंत्री बनाया जाएगा सीधे सब्ता दिल्ली के लोगों के हाथ में दी जाएगी और जनता जो है अपनी RWS के जरीए अपने सारे काम करा सकती है मेरी दिल्ली की सारी RWS बहुती है आप सब लोग अपने-पने इलाके के अंदर छोटे छोटे नेता हैं, आप सब लोग अपने-पने इलाके के अंदर सम्मानित लोग हैं, मैं सारी RWS से निवेदन करता हूँ कि तीन-चार दिन रहेगा बैस चुनाओ के, आप सब लोग अपने-पने इलाके के अंदर, आप किसी भी पार्टी के हो, मेरे को पार्टी बाजी से कोई लेना देना नहीं है आप आम अदमी पार्टी के हो, आप बीजेपी के हो, आप कॉंग्रेस के हो अब आपको हम सशक्त करने जा रहे हैं, आड़ब्लोएस को हम सशक्त करने जा रहे हैं रियल माइनों के अंदर हम आपको पॉलिटिकल पावर, फिनेंशल पावर देने जा रहे हैं हर आड़वुए से मेरी दिली की हर आड़वुए से विंती है कि आप अपने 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 अलाके के अंदर डो टू डो जाएए, एक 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 घर जाएए और उनको कहिए कि आम आदमी पार्टी को वोट दें अपने अपने वाटसेप ग्रूप के अंदर सब के आड़वुए से वाटसेप ग्रूप होते हैं वाटसेप ग्रूप के अंदर आप सब को कहिए कि भई आप जिस भी पार्टी को कोई बात नहीं इस बार सारे जन्हे मिलके आम अदमी पर्टी को वोट दें, और आप जादा से जादा आम अदमी पर्टी को वोट दिलाने के लिए वो करें, सभी आडवलोज को मैं यह भी कहना चाहता हूं, की आपके इलाके में मानलो दूसरी पर्टी का कोई पारशद बन गया, फिर वो द आइसो सीटे जो हैं आम आदमी पार्टी की आनी चाहिए ताकि हम आपको सश्च्ट कर सकें आपके कोई प्रश्ट है तो अपके कोई प्रश्ट है तो इसका सारा एक ट्रांसपरेंट तरीका बनाया जाएगा ऑनलाइन भी करेंगे इसको जैसे मान लीजिए जनता आई उनके पास और एक तरह से उनको अपना ओफिस चलाने के लिए अगर हम पैसे देंगे तो सिस्टम भी बनाएंगे ओनलाइन जितनी प्रॉब्लम्स आ रही है जितनी ग्रिवांसे आ लोगों की जितनी डिमांड्स आ रही है वो ऑनलाइन पार्शद भी देख सकता है मले भी देख स अजितना मलबूत सर्वेश है तो कहां तरह नंबर जाएगा विस अनॉंटम भी देख से पहले भी गाथा 230 क्रॉस करना चाहिए मेरे साब से डाइसों में से 230 क्रॉस करना चाहिए बीजेपी की 20 से कमानी चाहिए ऐसा मेरा मानना है मेरा तो मैं ये चुनाव जो है मैं चाहता हूं कि दिल्ली का हर व्यक्ति केवल चुनाव में वोट डालने ना जाए चुनाव में actively participate करे, प्रचार करे, अच्छी पार्टी का प्रचार करे, इमानदार पार्टी का प्रचार करे, घर-घर जाके प्रचार करे, सब लोग प्रचार करो, सब लोग अपनी WhatsApp ग्रूप में डालो, अपनी DP बदलो, DP में जाड़ो का चिनाल चिन लगा लो, सारे लोग कि अधिन को अंदोलन बना दो इस चुनाव को, क्या हुआ है, क्या हुआ है, क्या हुआ है, आप आप रूसल नमबर पर आएंगे, जनता की पहली पसंद बनेंगे, लंडन में कुड़े का पहाड कहा है मुझे अड्रेस बता दें टोकियो में कुड़े का पहाड कहा है मुझे अड्रेस बता दें वो छोड़ो इन दौर में कुड़े का पहाड कहा है मिर को अड्रेस बता दें पांच साल पहले इसी बात पे चुनाव लड़े थे कि कुड़े क पार्ड़ भटा देंगे अब पान्थ साल में इंसे कोड़ का पार नहीं हटा तो अब कह रहे हैं Pacific साफ कि पेमिन तो नहीं रोकना लाइज नहींड नहीं है वकिल की पेमिंट क्यों रोक रहे हैं लोग तो ऐसे नहीं रोक सकते, ऐसे नहीं रोकना चाहिए, हर चीज में अड़ाना, हर चीज में अड़ाना, पहले योगा क्लासेज रोक दी, फिर पलूशन के खिलाफ काम कर रहे थे, वो रोक दिये, अब आप बता रहे हैं कि लॉयर्स की पेमेंट रोक दी, काम रोकने वालों को रोकने वालों को जनता पसंद नहीं करती, काम करने वालों को जनता पसंद करती है, L.G. साब ने जितने छे महिने में काम रोकी हैं, वो अब देख लेंगे, M.C.D. के नतीजों में क्या हाल होता है इन लोगों का, अगर ऐसे ही काम रोकते रहे तो वो सातों सीटे भी बंप तो जो वो बद्रामी है, वो ही काम रही आपके हैं? उसके बड़ी पार्टी है, उसकी दुकान दिल्ली वालों ने बंद कर दी, उनका माल बिकना दिल्ली में बंद हो गया, तो उस पार्टी ने एक वीडियो बनाने की कमपनी शुरू करी आजकल, जब माल बिकनी रहा था, पुराना माल बिकनी रहा था, तो वीडियो बनाने क ही रिरीज होती हैं इनकी पिक्चरे रोग नूस चैनल पर रिलीज होटी है। लेकिन पिक्चरे इतनी घतया और इतनी बोरिंग है कि इस सुबहे नौबजह रिलीज होती है बास पहले नौ-शे बारा क शो चलता है । रहा बज़े, सारे युस चैनलों फे बाग खताम हो जाती है उसके ज़द ना गाने ना दांस इनकी पिक्चरों में इंके वीडियो में कुछ भी नहीं है कोई देखता ही नहीं है इन से नि Ve Rider का कुछ वो इनके Neighbor का एक Ready कि ़र्इट कि पापा का डांस डाल दे उसमें वो Baby Beard and Picks ayे Na vimos शीम शुम शुम वो डाल दे तो पिक्चर थोड़ी चल तो जाए और पिछल 4-5 दिन से तो पिक्चर आई नी रही पता हो गा कि वीडियो इतने बोरिंग है वीडियो में कोई content नहीं है वीडियो को थोड़ा entertaining बनाएंगे तभी तो वीडियो चलेंगे तभी तो पिक्चरेंगे उसमें कुछ भी नहीं है इतने बोरिंग वीडियो है जनता पॉजिटिव राजनीती चाहती है, जनता गाली गलोजनी चाहती है, आज इनके साथ मुख्य मंतरी इन्होंने ला रखे हैं दिल्ली में, साथ मुख्य मंतरी, साथ प्रदीशों के मुख्य मंतरी, एक उप मुख्य मंतरी केशव प्रसाद मुर्या, और सतरा कैबिट ने मिनिस्टर इनके दिल्ली में उतरे हुआ है इतने सारे नेताओं की क्या जरूर पढ़ गे क्योंकि पंदरा साल में कुछ काम नहीं किया अगर कुछ काम कर देते तो इतने नेताओं की जरूरत नहीं पढ़ती इतने नेताओं को उतारने की जरूरत नहीं पढ़ती फिर एक काम इनी लिख रखे थे पंदरा साल में क्या काम किये ? तो बोला भूल 76 में पूछा पार्टी से भई क्या क्या काम किनाएं आ जू अब ढूल केडि गाली याँ लिकियोती की केजरी वाल को ये गाली याões देनी ए तो केवल केजरीवल को गालियां देने से आप चुनाव जीतना चाहते हो जनता के बीच में मिर को गाली देके कहते हैं केजरीवल के पैर तोड़ देंगे केजरीवल की आँख फोड़ देंगे मैं कहता हूँ मैं दिल्ली को साफ सुत्रा करूँगा कहते हैं केजरिवल की टांगे तोड़ देंगे मैं कहता हूँ मैं दिल्ली को चमकाऊंगा दिल्ली को गंद निकालूँगा कूडा हटाऊंगा कहते हैं केजरिवल की आखे पोड़ देंगे ऐसे तुम चुनाव जीतना चाते हो अगर तुमने पंदरा साल में आज मैं जेपी नड़ा जी ने अभी कुछ उनको मैं चैलिंज करता हूँ एक काम गिना दो पंदरा साल में तुमने जो एक काम किया है एक काम एक काम नहीं किया इनका केवल एक ही वन पॉइंट एजेंडा केजरिवल को गाली दो इनका केवल वन पॉइंट एजेंडा एल जी सापसे सारी दिली के काम रोको काम रोकने वालों को गालियां देने वालों को वोट ने मिलता काम करने वालों को वोट मिलता जनता तेकर लेगी अब देख लेना आर्ट तारीक को साथ तारीक को जनता तेकर जनता को तेकर ने दो